हेलो दोस्तों, happy Diwali to all of you. Diwali आने वाली है और दिवाली पे लक्ष्मी जी को खीर का भोग लगाया जाता है, लेकिन खीर को आज मैं बिल्कुल अलग तरीके से बनाऊंगी। तो अगर आप भी मेरी इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो ना कि केवल आप देख के इसे खाने का मन करेगा, बल्कि ये स्वाद में भी बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मेरा नाम है Sangeeta and welcome to my YouTube channel cook with Sangeeta. तो इसके लिए मैंने एक हैवी कढ़ाई ली है और इस पर मैंने एक से दो बूंद देसी घी के लगाए हैं और हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। देखिए, इस ट्रिक से क्या होगा कि जो हमारी खीर है ना, वो नीचे कढ़ाई से बिल्कुल लगेगी नहीं और ना ही जलेगी। तो इससे हमारा जो खीर बनाने का प्रोसेस है ना, वो बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो आज हम जो खीर बनाएंगे वो 15 मिनट के अंदर एकदम रेडी हो जाएगी, एकदम रबड़ीदार जो हमारी खीर बनेगी। तो मैंने यहाँ पे क्या है, एक किलो दूध लिया है, लेकिन ये एक किलो दूध मेरा पहले से ही उबला हुआ था। आप यहाँ पे फुल क्रीम कच्चा दूध भी ले सकते हैं। तो देखिए, इस दूध से भी एकदम रबड़ी जो जैसी हमारी खीर बनेगी और एकदम स्वाद में भी और हमारी देखने में भी बहुत ही टेस्टी rabdidar kheer बनाएंगे। अब इसमें से क्या करा है, मैंने एक कलची जो दूध है वो साइड में रख लिया है और बाकी दूध को हम अच्छे से उबलने देंगे। तो जैसे ही देखिए, मैंने यहाँ पे 100 ग्राम जो राइस थे वो भिगो के रखे थे। आप यहाँ पे बासमती राइस ले लीजिए तो अच्छा है, नहीं भी है तो कोई नहीं, आपके पास जो भी राइस है भिगो दीजिए। अब उसमें से मैंने दो चम्मच राइस जो हैं अलग कर दिए हैं। अब इन दो चम्मच राइस को हम मिक्सी में ग्राइंड करेंगे और एक फ़ाइन पेस्ट में तैयार कर लेंगे। तो जो दूध मैंने साइड रखा था ना, आप उस दूध को हम थोड़ा करके डाल लेंगे। अगर आपको लग रहा है कि इतना इनफ है तो आप क्या करना है, हमें इसे एक फ़ाइन पेस्ट तैयार करना है। तो देखिए, इसी तरह से एक फ़ाइन पेस्ट हमारे पास तैयार हो जाएगा। अब हम इसे रख देंगे साइड में और दूध को उबलने देंगे। जब दूध में उबाल आ जाएगा तो हम बाकी भिगोए हुए राइस को इसमें अच्छे से डाल देंगे और पकने देंगे। तो इसमें आठ से नौ मिनट लगते हैं चावल को पकने में। बस हमें क्या करना है, सिर्फ इतना हमें इसे कुक करना है कि चावल पक जाए। उसके बाद जो है हम अपनी खीर बनाने का प्रोसेस आगे करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो देखिए, हमारे जो चावल हैं वो अच्छे से पक चुके हैं। आप चाहो तो इसे चेक भी कर सकते हो। तो मैं देखिए इस तरह से हाथ से प्रेस करके देख रही हूँ, चावल हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब जो इसके बाद जो प्रोसेस होगा ना, वो एकदम स्पीड अप होगा और हमारी खीर आप देखिए बिल्कुल फास्ट एकदम बन जाएगी। अब हमने क्या है, जो हमने चावल का पेस्ट बनाया था ना, अब इस पेस्ट को हम इस खीर के मिक्सचर में ऐड करेंगे और इसे कंटिन्यूसली हम इसे कलची से चलाएंगे, क्योंकि क्या होगा, अगर आप इसे कलची से नहीं चलाओगे तो लम्स फॉर्म हो जाएंगी। और जैसे ही हमने ये जो पेस्ट डाला था ना, इसके बाद जो खीर है वो हमारी एकदम थिक हो जाएगी। आपको बिल्कुल भी इसे टाइम नहीं लगेगा खीर बनाने में। तो देखिए, आप भी देख रहे होंगे एकदम जो कंसिस्टेंसी है ना खीर की, बिल्कुल चेंज हो रही है, थिक हो रही है।
तो देखिए, इस मेथड से जब आप खीर बनाओगे ना तो खीर बहुत ही जल्दी बन जाएगी। अब हमने क्या करा है, एक कप मैंने यहाँ पे चीनी ली है जो ढाई सौ ग्राम के आसपास होगी। तो अब इस चीनी को हमने एक, मैंने एक पैन लिया है और इसमें कैरमलाइज़ करूँगी। तो आप चीनी को इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। दूसरी गैस पे हमारी जो खीर है वो पक रही है तो आप बीच में उसमें थोड़ा सा चलाते रहिए ताकि लम्स फॉर्म ना हो। अब देखिए जाए, जैसे ही चीनी कैरमलाइज़ हो जाएगी ना, हम इसे खीर में डाल देंगे। तो जब आप चीनी को कैरमलाइज़ करके खीर बनाओगे ना तो खीर का जो टेस्ट है ना, वो एकदम रबड़ी जैसा आएगा। जो हम rabdi kulfi खाते हैं, बिल्कुल वैसा ही फ्लेवर आपको मिलेगा। आपने देखा होगा कि जो चीनी है वो कैरमलाइज़ हो रही है, मैंने इसे बिल्कुल भी टच नहीं करा है, क्योंकि जब ये हल्की सी कैरमलाइज़ हो जाएगी ना, उसके बाद हम इसे कलची से चलाएँगे। देखिए, चीनी को कैरमलाइज़ होने में ना दो से तीन मिनट लगते हैं और एकदम ये पतला जो है ना अच्छा वाला जो कैरमलाइज शुगर हमारे पास बन के तैयार हो गई है। तो अब मैंने इसकी गैस की फ्लेम कर दी है बंद। अब जैसे ही कैरमलाइज हो जाएगी उसके बाद हम इसे खीर में डालेंगे। तो आप भी देखोगे कि एकदम इसे डालते ही ना खीर का कलर एकदम चेंज हो जाएगा। तो देखिए हमारी खीर एकदम गाढ़ी हो चुकी थी। अब हमने इस टाइम पे इस कैरमलाइज शुगर को यहाँ पे डाल दिया। जैसे आप चीनी डालते हो ना कि चीनी जब मेल्ट हो जाती है तो आपकी खीर रेडी हो जाएगी, लेकिन इससे क्या होगा, इससे जो टेस्ट है ना इसका दस गुना बढ़ जाएगा। तो आपको क्या करना है, जैसे चीनी आपने कैरमलाइज शुगर इसमें डाल दी, उसके बाद इसे कंटिन्यूसली चलाते रहिए। दो से तीन मिनट लगेंगे और उसके बाद आपकी खीर एकदम रेडी। आप भी देख रहे होंगे कितना अच्छा कलर आ गया है इसका, rabdi kulfi वाला जो कलर होता है ना वो आया है, एकदम टेक्सचर इसका थिक हो चुका है और टेस्ट भी इसका हंड्रेड परसेंट इसका बढ़ चुका है। तो इस तरह से जब आप खीर बनाओगे ना तो आपके घर में इस तरह की खीर को सब पसंद करेंगे, बच्चे से लेकर बड़े तक सब इंजॉय करेंगे। और मैं इस टेस्ट की हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रही हूँ। तो देखिए खीर एकदम गाढ़ी हो चुकी है। अब हमें कुछ नहीं करना है। मैंने यहाँ पे एक चम्मच हरी इलायची का पाउडर डाला है, इससे जो अरोमा है और टेस्ट है और अच्छा एनहांस होगा। आप देखिए खीर एकदम रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों इस दिवाली आप भी इस खीर की रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में फीडबैक दीजिए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। इसके अलावा मैंने diwali स्पेशल बहुत सारी वीडियो आपके साथ शेयर करी है, तो प्लीज़ उन्हें भी देखिए और मुझे फीडबैक दीजिए। अब मैंने यहाँ पे क्या हुआ, कुछ बादाम और काजू को चॉप करके रखा था। अब मैंने यहाँ ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर दिया और इसे दो मिनट के लिए मैं चलाऊँगी। उसके बाद हमारी खीर एकदम रेडी हो चुकी है। तो देखिए आप भी देख रहे होंगे एकदम कितनी थिक कंसिस्टेंसी बनी है। मैंने यहाँ पे से उबला हुआ दूध लिया, आप पीछे कलची से भी देख सकते हो कि कितना ज़्यादा चिपक गया है, एकदम थिक कंसिस्टेंसी है। तो देखिए अब आप इस खीर को ठंडा करके खाइए, गर्म करके खाइए, ये आपकी चॉइस है, लेकिन इसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। देखिए अब हम सर्व करते हैं, तो मैं इस खीर को ठंडा करके सर्व करूँगी। तो देखिए 15 मिनट के अंदर हमने खीर एकदम तैयार कर ली और वो भी मैंने घर के उबले हुए दूध से मैंने यहाँ पे खीर ट्राई करी थी। मैंने कोई फुल क्रीम दूध नहीं लिया था और उसके बाद भी हमारी खीर एकदम थिक बनी है, एकदम रबड़ीदार जो हमारा जो खीर का टेक्सचर है वो आया है। अब ऊपर से मैं इसे एक्स्ट्रा कुछ चॉप ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश करूँगी।
तो देखिए हमारी तो खीर एकदम रेडी हो चुकी है। तो इस दिवाली आप भी कुछ मीठा बनाइए। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे dessert मेरी प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हैं। मैंने आपके साथ बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करी है मीठे की, तो आप प्लीज़ वो रेसिपी भी देख सकते हैं। तो देखिए मैंने भी आप आज आपके साथ एकदम 15 मिनट के अंदर बिल्कुल एकदम थिक और rabdidar kheer की रेसिपी शेयर करी है। तो प्लीज़ अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे शेयर करिए और लाइक करिए। Thank you, happy Diwali to all of you.